हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आप सभी के लिए फिर से नई जॉब वैकेंसी का अपडेट लेकर आ गया हूं। आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी पॉपुलर कंपनी का जॉब वैकेंसी का अपडेट लेकर आ गया हूं। आज मैं बात करने वाला हूं टाटा मोटर्स के जॉब के बारे में। जी हां दोस्तों, टाटा मोटर्स में लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आ गई है, नई नई पोस्टों पर जॉब आ गया है, जिसके बारे में इस वीडियो में आपको पूरी की पूरी जानकारी दी जाएगी। यहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि यहाँ पर टाटा मोटर्स में किस किस पोस्ट पर, जी हाँ दोस्तों, किस किस पोस्ट पर किस किस लोकेशंस पे जॉब आया है, जॉब का ऑफिशियल ऑफिशियल प्रोफाइल कैसे निकालना है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे आपको निकालना है, क्वालिफिकेशंस क्या मांगा गया है, जॉब लोकेशंस क्या होगा और कैसे आप लोगों को जॉब के लिए अप्लाई करना है, आवेदन कैसे करना है, पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को इसी एक वीडियो में दिया जाएगा। सो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो पे बने रहिएगा। साथ साथ में आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं टाटा मोटर्स कंपनी में बम्पर भर्ती आ गई है। ये आप लोगों के लिए अच्छा मौका है। सैलरी के बारे में बात करें तो गुड सैलरी मिलेगा और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे फ्री अप्लाई है। फ्री अप्लाई का मतलब यह है कि टाटा मोटर्स में आप लोग जॉब के लिए, नौकरी के लिए निःशुल्क में अप्लाई कर सकते हो, कोई भी अप्लाई फीस, आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। ये बहुत ही अच्छी बात है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे महिला पुरुष सभी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि male candidate female candidate both apply कर सकते हैं। ऑल इंडिया के लिए जॉब है, ये भी बहुत ही अच्छी आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी होने वाला है अगर आप लोग private company में जॉब करने वाले हो। बस आपको करना क्या है, वीडियो पर बने रहना है, पूरी की पूरी जानकारी दी जाएगी। इसके साथ साथ एक जरूरी जानकारी दे दूँ यार, काफ़ी लोग क्या करते हैं कि वीडियो को स्किप करके देखते हैं, भगा भगा के देखते हैं और बाद में कमेंट करते हैं कि कैसे आपने वीडियो बनाया, हम अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, हमें ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो जो लोग भी वीडियो को भगा के देखेंगे, स्किप करके देखेंगे, उन्हें यही प्रॉब्लम आएगा। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, शुरू से एंड तक देखिएगा। साथ साथ में मेरा एक रिक्वेस्ट है, हमारी इस मेहनत के लिए वीडियो को लाइक करके, शेयर करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब आप लोगों को करना क्या है, जो लोगों को यहाँ पे टाटा मोटर्स का जॉब का डिटेल निकालना है, जॉब के लिए अप्लाई करना है, जॉब का प्रोफाइल निकालना है, वो लोगों को करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा काम है। अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, आपके फ़ोन में काफ़ी सारे ब्राउज़र होंगे, तो कोई भी ब्राउज़र ऐसा ओपन कर लीजिएगा। ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में सर्च कर लीजिएगा Pixel tech job, P I X E L pixel T E C H tech J O B, इतना टाइप करना है। जैसे आप यहाँ पे पिक्सल टेक जॉब सर्च करेंगे तो यहाँ पे जो पहले नंबर पे वेबसाइट आता है, टॉप पे आता है ये वाला pixel tech job, domain name भी देख सकते हो pixel tech one two dot blogspot dot com. इसी वेबसाइट पे आपको विजिट करना है, क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग हमारी वेबसाइट पे आ जाएंगे, जहाँ पे आपको ढेर सारा जॉब का अपडेट देखने को मिलेगा। दोस्तों इस वेबसाइट पे गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के बारे में अपडेट किया जाता है। हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे टाटा मोटर्स का जॉब का डिटेल निकालना है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठाईस नवंबर को अपडेट किया गया है। तो करना क्या है, आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने आर्टिकल आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं टाटा मोटर्स का रिक्रूटमेंट का आर्टिकल आ जाएगा। इस आर्टिकल में आपको अधिक से अधिक जानकारी मिल जाएगा, जैसे कि पोजीशंस क्या होगा एंड लोकेशन क्या होगा, किस किस पोस्ट पे जॉब है, किस किस लोकेशंस पे जॉब है, अप्लाई मोड का डिटेल, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का डिटेल, सैलरी का डिटेल, सिलेक्शन प्रोसेस का डिटेल, क्वालिफिकेशंस का डिटेल, अप्लाई फीस का डिटेल, आवेदन का अंतिम तिथि, हाउ टू अप्लाई का डिटेल और साथ साथ में यहाँ पे अप्लाई का लिंक वगैरह भी मिल जाएगा। यानी कि अधिक से अधिक जानकारी आप लोगों को इसी आर्टिकल में मिल जाएगा, जो कि आप लोगों को ध्यान से अच्छे से पढ़ लेना है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं आपको अपडेट कर देता हूँ फटाफट। सबसे पहले तो देख सकते हो टाटा मोटर्स में न्यू रिक्रूटमेंट आ गया है। अप्लाई यहाँ पे ऑनलाइन होगा फॉर मल्टीपल वैकेंसीज, यानी कि टाटा मोटर्स में बम्पर भर्ती आया है, एक ही पोस्ट पे नहीं बल्कि मल्टीपल पोस्टों पे और मल्टीपल लोकेशंस पे जॉब देखने को मिलेगा। आप लोगों को यहाँ पे Apply Online करना होगा। कैसे अप्लाई करना होगा आगे ये भी बताया जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पे कंपनी नेम क्या है, टाटा मोटर्स है, ऑलरेडी आपको पता है। और नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे पोजीशन दिया गया है एंड लोकेशन, यानी कि पोस्ट का नेम है एंड लोकेशन दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे मल्टीपल पोस्टों पे जॉब है, जैसा कि देख सकते हैं। इंजीनियर का जॉब है, पुणे लोकेशंस का जॉब है, और यहाँ पे डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट इंजीनियर का जॉब है, पुणे लोकेशंस का जॉब है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सीनियर मैनेजर का जॉब है। बाकी यहाँ पे ओडीटी टीम का भी जॉब है, जैसा कि देख सकते हैं। ऐसे ऐसे करके यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मल्टीपल पोस्टों पे जॉब है, जॉब की कमी नहीं है, जैसा कि देख सकते हैं। यानी कि दोस्तों बम्पर भर्ती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे टोटल दोस्तों 264 जॉब ओपनिंग निकाला गया है, जो कि आप देख सकते हो। यानी कि ये आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया मौका है अगर आप एलिजिबल हैं, जॉब करना चाहते हैं। बाकी बात करें दोस्तों यहाँ पे अप्लाई मोड के बारे में, अप्लाई मोड यहाँ पे ऑनलाइन है, जो कि ऑलरेडी मैंने आपको बताया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो यहाँ पर दोस्तों Indian candidate male female both apply कर सकते हैं। एज के बारे में बात करें, एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पे एटीन एटीन प्लस मांगा गया है। आपको पता है यार, अगर आप किसी भी कंपनी में जॉब करें, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर का या फिर गवर्नमेंट सेक्टर का, तो जो वहाँ पे एज का रिक्वायरमेंट होता है वो एटीन एटीन प्लस मांगा जाता है। तो आपकी जो उम्र है वो कम से कम एटीन एटीन प्लस होनी ही चाहिए, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी बात करें सैलरी के बारे में, तो गुड सैलरी मिलेगा अकॉर्डिंग आपके पोस्ट, अकॉर्डिंग एक्सपीरियंस और कंपनी के रूल के हिसाब से आपको हैंडसम सैलरी मिलेगा। बाकी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपका इंटरव्यू राउंड आपका सिलेक्शन हो सकता है। क्वालिफिकेशंस के बारे में बात करें, शैक्षणिक योग्यता के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशंस आप देख सकते हैं, ग्रेजुएट मांगा गया है, जैसे कि बीकॉम हो गया, बीटेक हो गया, एमबीए हो गया, ऐसा यहाँ पे क्वालिफिकेशंस मांगा गया है। अप्लाई फीस के बारे में बात करें तो यहाँ पे अप्लाई फीस नील दिया गया है, यानी कि कोई भी फीस नहीं है। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं, वो लोग यहाँ पे बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी आवेदन शुल्क, अप्लाई फीस नहीं लगेगा। ये बहुत ही बढ़िया आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी होने वाला है। बाकी बात करें दोस्तों यहाँ पे डेट के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों स्टार्टिंग डेट ऑलरेडी स्टार्टेड है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे टाटा मोटर्स में आवेदन स्टार्ट है, आवेदन चल रहा है। लास्ट डेट यहाँ पे दिया नहीं गया है, जो कि यहाँ पे क्लोजिंग सून है। सो आपको फटाफट अप्लाई कर लेना है यहाँ पे दोस्तों टाटा मोटर्स में। बाकी हाउ टू अप्लाई का डिटेल यहाँ पे मेंशन है, और नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे अप्लाई का लिंक और ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक मिल जाएगा। अब चलिए हम बात करते हैं कि कैसे हमें अप्लाई करना है, कैसे जॉब का प्रोफाइल निकालना है। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो लोगों को करना क्या है, ये जो आर्टिकल है अच्छे से पढ़ लेना है। इस आर्टिकल में आपको अधिक से अधिक जानकारी मिल जाएगा, जो कि आपको अच्छे से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे आपको Apply Online का लिंक और ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक मिलेगा। तो आपको यहाँ पे Apply Online का लिंक पर क्लिक करना है।
जैसे आप यहाँ पे Apply Online के लिंक पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने एक पेज आएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस पेज पे आने के बाद क्या करना है, बहुत ही सिंपल सा काम है। यहाँ पे आपको एक बटन मिलेगा सर्च जॉब्स का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च जॉब्स के बटन पे क्लिक करोगे तो आप लोग रिडायरेक्ट हो जाओगे जॉब के पेज पे, जहाँ पे आपको टाटा मोटर्स का ढेर सारा रिक्रूटमेंट का डिटेल देखने को मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना सारा यहाँ पे जॉब का डिटेल दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये बिल्कुल लेटेस्ट जॉब है, अभी हाल फिलहाल के डेट में अपडेट किया गया है। अब इसी पेज से आप लोगों को जॉब का डिटेल निकालना है, जॉब का प्रोफाइल निकालना है एंड अप्लाई करना है। कैसे क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ, बस वीडियो को देखते रहिएगा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको थ्री बॉक्स मिल जाता है। अब इन बॉक्स का क्या काम है ये भी मैं बता देता हूँ। आप यहाँ पे जॉब का टाइटल कीवर्ड देके जॉब सर्च कर सकते हो, लोकेशन देके जॉब सर्च कर सकते हो, कंपनी नेम देके जॉब सर्च कर सकते हो। ये फिल्टर है, अगर यूज़ करना है तो कर लेना। बाकी नीचे की तरफ आपको लेटेस्ट जॉब देखने को मिलेगा, जो कि अभी हाल फिलहाल के डेट में अपडेट किया गया है। अब करना क्या है, अगर आपको इनमें से किसी भी पोस्ट पे अप्लाई करना है, किसी भी पोस्ट का आपको डिटेल निकालना है तो आपको उस पर क्लिक करके डिटेल निकाल लेना है और आप लोग अप्लाई भी कर पाओगे। चलिए मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ एजुकेशन के लिए, ताकि आप लोग सीख सको कि कैसे आपको टाटा मोटर्स में अप्लाई करना होता है। मान लीजिए दोस्तों हमें इस पोस्ट पे अप्लाई करना है, सीनियर मैनेजर का पोस्ट है। अगर इसके लिए हमें अप्लाई करना है, इस पोस्ट का डिटेल निकालना है, तो हम यहाँ पे ऐसा क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस पोस्ट का, इस पोजीशंस का, जॉब का ऑफिशियल प्रोफाइल यहाँ पर आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जॉब का टाइटल है, पोस्टेड डेट है, लोकेशंस का डिटेल है, पोजीशन का समरी है, जॉब का रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की स्किल्स, एजुकेशन क्या होना चाहिए, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, जो कि आप लोग पढ़ सकते हो, जैसा कि देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा का सारा डिटेल है कि क्या क्या यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, जो कि आप पढ़ सकते हो। ठीक है, पढ़ने के बाद अगर आप लोग एलिजिबल हो, अप्लाई करना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ का बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। कैसे करना है, यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करोगे तो आप लोग रिडायरेक्ट हो जाओगे एक न्यू पेज पे, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस पेज पे आने के बाद बोला जाता है कि आप लोग अपना ईमेल पासवर्ड देके यहाँ पे लॉगिन कर लो। अगर आपने टाटा मोटर्स की वेबसाइट के जॉब के पेज पे पहले से ही साइन अप किया है, अकाउंट क्रिएट किया है तो ठीक है, तो अगर किया है तो आप यहाँ पे लॉगिन कर लेना, नहीं अकाउंट बना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करके सबसे पहले न्यू अकाउंट आपको क्रिएट कर लेना है। इस पर क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पे अपना डिटेल देना है और अकाउंट फटाफट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना ईमेल देना होता है। जो आपका ईमेल एड्रेस है वो आप यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। रिपीट यानी कि दोबारा से वही ईमेल आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आ जाना, यहाँ पे आपको एक पासवर्ड देना है जिसके थ्रू आप लॉगिन करोगे। फिर यहाँ पे सेम पासवर्ड एंटर कर देना है। फिर आपको यहाँ पे अपना first name, last name, country ये सब सेलेक्ट करना है और यहाँ पे टिक कर लेना और क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना। जैसे आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करोगे तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आप लोगों का अकाउंट क्रिएट हो जाएगा टाटा मोटर्स की वेबसाइट के जॉब के पेज पे। देन आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो और लॉगिन करने के बाद आप लोग बिल्कुल आसानी से यहाँ पे टाटा मोटर्स में जॉब के लिए, नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। ठीक है, तो मेरा अकाउंट ऑलरेडी बना है, मैं आपको दिखा देता हूँ लॉगिन करके। तो चलिए फटाफट हम यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। मैंने अपना जीमेल आईडी दे दिया है, अभी यहाँ पे मेरे को पासवर्ड दे देना है।
ठीक है, यहाँ पे मैंने पासवर्ड भी टाइप कर दिया। अब यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो अकाउंट है यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हम लोगों के सामने एक अप्लाई का फॉर्म आ गया है, आवेदन फॉर्म आ गया है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और पोजीशन भी वही सिलेक्ट है, सीनियर इंजीनियर, जैसा कि आप देख सकते हैं। ठीक है, तो अब करना क्या है, ये जो आपका टास्क मिलता है यहाँ पे my document, my profile information, work experience, education का डिटेल, जॉब स्पेसिफिकेशंस वगैरह, ये सब आपको यहाँ पे दे देना है। ठीक है, तो ये सब जो टास्क है इन्हें आपको कंप्लीट कर लेना। माई डॉक्यूमेंट में आपको अपना डॉक्यूमेंट दे देना है, जैसे कि आपको अपना यहाँ पे रिज्यूम अपलोड कर देना है। ठीक है, जो डॉक्यूमेंट है वो भी अटैच कर देना है। देन यहाँ पे दोस्तों प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन में आपको अपना प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन दे देना है, जैसे कि आपके आधार कार्ड में आपका नाम क्या है, first name, middle name, last name वो दे देना है, सिटी, कंट्री, और यहाँ पे दोस्तों करंट टाइटल क्या यूज़ करते हो, ऑर्गेनाइजेशंस, और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों का अल्टरनेटिव कोई नंबर हो, ईमेल आईडी, जेंडर, डीओबी, ये सब आपको देना है। फिर यहाँ पे दोस्तों वर्क एक्सपीरियंस में वर्क एक्सपीरियंस बताना है, एजुकेशन में आपको अपने एजुकेशन का डिटेल देना है। ऐसे ऐसे करके आपको सारा डिटेल यहाँ पे ऐड कर देना है, जो भी डिटेल आपसे मांगा जाता है। ठीक है, सारा डिटेल ऐड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो अप्लाई का बटन है, जिस पे आप क्लिक करके बिल्कुल फ्री में दोस्तों यहाँ पे टाटा मोटर्स में जॉब के लिए, नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। सो यहाँ पे मैंने सब कुछ बता दिया है, बाकी कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हो। एंड हाँ, जाते जाते एक जरूरी बात बता दूँ, काफ़ी लोगों को कॉल आता है, मेल आता है और बोला जाता है हम इस ऑर्गेनाइजेशन से, इस कंपनी से बोल रहे हैं, आप हमें इतना पेमेंट करो, हम आपको यहाँ पे जॉब दिलवा देंगे, भर्ती करवा देंगे। तो आपको इन सब झांसों में आके कभी भी किसी को कोई भी पैसा नहीं देना है। बाकी हम लोग मिलेंगे न्यू जॉब अपडेट में, तब तक के लिए bye bye and take care.